नमस्कार दोस्तों बोल्सकाई में आपका सौगत है फेकने वालों की कमी भी नहीं है मगर क्या पुराना गुड़ खाया जा सकता है क्या गुड़ कभी खराब होता है इस बारे में जानने के लिए आईए इस वीडियो को अंतक देखते हैं गुड़ को टेस्ट करके आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि वो ताजा है या पुराना गुड़ यदी पुराना होगा तो सौद में थोड़ा सौल्टी हो जाएगा गुड़ कई तरीके के होते हैं अगर सबसे सेहतमन गुड़ की बात करें तो खजूर और नारियल का गुड़ सबसे ज़्यादा फायदेमन माना जाता है वहीं गरने का गुड़ भी बनता है आम तोर पर लोगों को सबसे असानी से यही गुड़ बजार में मिलता है इस गुड़ में कई मिनरल्स जैसे फॉस्पोरस, जिंग, आयरन, कैल्शिम आदी मौजूद होता है ज्यादा आयरन तत्व होने के कारण ही गुड़ जैसे जैसे पुराना हो जाता है वैसे वैसे काला हो जाता है पुराना गुड़ एनीमिया, लीवर और इम्मीनिटी बढ़ाने का काम करता है मगर जो लोग वेट कम करना चाहते हैं जिनने डियाबिटीज की समस्या है उन्हें इस गुड़ के सेवन से बजना चाहिए नारियल का गुड़ भी आंटी ऑक्सिदेंट्स, विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है इतना ही नहीं, इसमें एंटी बैक्टिरियल प्रॉपर्टीज भी होती है अगर आपको ब्लेट शुकर की समस्या है तो आपको प्रति दिन गुड़ खाने के आविशकता ही नहीं है मगर बीपी के परिशानी और खून की कमी से जूज रहें लोगों को प्रति दिन 50 ग्राम गुड़ जरूर खाना चाहिए आपको बता दे कि गुड़ आपके हेमगलोबिन स्तर को बढ़ाता है वहीं मेटाबॉलिजम रेट को मजबूत बनाने के लिए आप खाली पेट पानी के साथ गुड़ का सेवन कर सकते हैं अगर घर में किसी को सर्दी खाजी की समस्या हो गई है तो उसे काले मिर्च अद्रक और गुड़ की चटनी बनाकर चाटने से काफी राहत मिलती है इसके लाब गुड़ को स्टोर करना बहुत ही आसान होता है गुड़ को कभी भी बहुत ज़्यादा गर्म स्थान पर नहीं रखना चाहिए ऐसा करने पर वो पसीज जाता है गुड़ को अगर आप एरटाइट डिब्बे में स्टोर करके रखते हैं तो 20 महीनों तक उसका इस्तमाल आसानी से कर सकते हैं उमीद है आपको यह जानकरी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें